हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों। अभी सो के उठा हूँ थोड़ी देर पहले, मतलब हो गया आधा घंटा, पर फिर भी सुस्ती है। और ऐसे ही सुबह सुबह जब मैं उठता हूँ ना तो मेरे मतलब उठता हूँ, थोड़ा सा वार्म अप करता हूँ, गर्म पानी पीता हूँ, थोड़ा फ्रेश होता हूँ, तो कुछ ना कुछ दिमाग में आता है, पता नहीं क्यों, या तो रात को जैसे कुछ चीज़ें सोचता हूँ तो कुछ ना कुछ आता है ऐसा। ऐसे ही कल मैं उठा था तो सेम जगह पर ऐसे ही बैठा हुआ था, तो मैंने वीडियो बनाना शुरू कर दिया। वो कसीनो के ऊपर बनाया था तो वो मनी इज़ नथिंग पर डाल दिया। अभी ऐसे मैं टहल रहा था, ये रूम लंबा है काफ़ी, लॉबी, तो ऐसे ही वॉक कर रहा था तो मेरे दिमाग में एक बात आई कि जो इंसान को कौन बांधता है। जैसे अभी मैंने इस साल में छः देश घूमे हैं, छः कंट्री में घूम चुका हूँ, हर कंट्री में मैं जाके महीना महीना पड़ा रहता हूँ और अकेले घूमता हूँ। तो बहुत सारे लोग क्रिटिसाइज़ करते हैं, परिवार के साथ नहीं घूमता है, फैमिली के साथ नहीं घूमता है। तो मैं कई बार जवाब दे चुका हूँ, पर अब मैं जवाब देना नहीं चाहता, क्योंकि अगर किसी ने राय पहले बनाई है और वो बाद में उसके बारे में जानना चाहता है तो आप जो मर्जी उसको बता दो, जितनी मर्जी सफाई दे दो, उसने राय बना चुका है तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ना। हाँ, कोई आदमी ये जानना चाहता है भाई आप अकेले क्यों घूम रहे हो, तो मैं बोल सकता हूँ, मैंने कई बार बताया भी। तो मैंने फिर दूसरे बहुत सारे लोग बोलते हैं कि यार हमें आपकी तरह ज़िंदगी जीनी है, आपकी ज़िंदगी को देख करके हमें ईर्ष्या होती है, या हमें आपके जैसे फैसले मजबूती से लेके अपनी शर्तों पर ज़िंदगी जीनी है। तो मैंने ऐसे बैठा हुआ मैं सोच रहा था, कई दिनों से बात आती थी दिमाग में कि क्या कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो आपको ये ज़िंदगी जीने से रोकती है या इस तरीके से रोकती है। बात खाली ज़िंदगी जीने की नहीं है कि भी मैं दुबई में आ गए या सिंगापुर चले गए, बात उसकी नहीं है। बात ये कि कोई भी अगर आप अपने शहर में भी रह रहे हो तो आप अपने हिसाब से सोच नहीं पा रहे हो, सोच रहे हो तो उसको अमल नहीं कर पा रहे हो, इम्प्लीमेंट नहीं कर पा रहे हो, कौन सी चीज़ें आपको रोकती हैं। तो ठीक है, उसमें समाज आता है, आदर्श आते हैं, असूल आते हैं, पर जो ये सबसे बड़ा जो कारण मैंने पाया वो है रिश्ता। रिश्तों की वजह से आप अपनी ज़िंदगी अपनी शर्तों पे अपने हिसाब से नहीं जी पाते। जो मे, मेरा ये ओपिनियन है, मेरे मेरे नज़रिए से मैंने जो पाया वो रिश्ता। अब रिश्ते तो बहुत सारे होते हैं, रिश्ता दोस्ती का भी होता है जिसको, और रिश्ता रिश्तेदारों के साथ भी होता है। तो जो रिश्तेदारों वाला है उनको हम हटा देते हैं, पड़ोसी का रिश्ता, रिश्तेदारी का रिश्ता, वो सब हटा देते हैं, चाचा मामा ताऊ बुआ फूफा सब हटा देते हैं, वो बेकार की बातें होती है, तो बेकार के रिश्ते हैं, फॉर्मेलिटी के हैं, दिखावे हैं, ड्रामेबाजी है। मैं उन रिश्तों के बारे में बात करना चाहता हूँ जिन्हें हम बहुत इंपॉर्टेंट मानते हैं। तो जैसे बहुत लोगों ने ये बात बोली कि दोस्ती का रिश्ता सबसे ऊपर है, सबसे बड़ा है, तो कुछ हद तक मैं भी ये बात मानता हूँ, क्योंकि उसमें आपके पास चॉइस है। दोस्ती का रिश्ता सबसे नंबर वन पे मैं भी रखना चाहता हूँ, क्योंकि उसमें एक चॉइस है कि भी ये मेरा दोस्त है और अब ये मेरा दोस्त नहीं है, वो थोपा नहीं गया हुआ आपके ऊपर। जैसे बाकी के रिश्ते तो अब बच्चा पैदा होता है तो डिसाइड होता है पहले से कि ये बुआ है, ये चाचा है, ये ताऊ है, ये माँ है, ये बाप है, ये सब बने हुए रिश्ते, उसको रेडीमेड रिश्ते मिलते हैं। एक रिश्ता ऐसा होता है जो वो अपने जीवन में आने के बाद बनाता है, वो है दोस्ती का रिश्ता। तो इसलिए उसको मैं ऊपर रखता हूँ। फिर दूसरा क्या है, आप अपने मामा से जितना मर्जी दुश्मनी कर लो, चाचा ताऊ किसी से भी बिल्कुल रिश्ता खत्म कर दो, पर फिर भी आपको कहना क्या पड़ेगा कि ये मेरा मामा है, पर मैं मानता नहीं हूँ पर है, मतलब वो रहेगा। ये मेरा बाप है, मैं भले बाप से संबंध ना रखूँ पर बाप है। या बाप कहे कि ये मेरा बेटा, मतलब ये नहीं कि बेटा था अब नहीं है, चाहे वो रिश्ता रखे ना रखे, बेटा तो वो रहेगा ही, क्योंकि थोपे गए रिश्ते में रेडीमेड बने हुए हैं। पर दोस्त के लिए आप ये नहीं कह सकते हो आपका कोई कल दोस्त था आज नहीं है, कल फिर हो सकता है। मतलब इसमें कोई ये नहीं है कि नहीं नहीं दोस्त तो हमेशा रहेगा ही रहेगा, ऐसा नहीं है। तो इसलिए ये रिश्ता नंबर वन पे आता है। ऐसे ही एक और बहुत बड़ा रिश्ता जिसको समाज बहुत तवज्जो देता है, हमारी परंपराएं बड़ा तवज्जो देती हैं, दुनिया भर के रिलीजन बड़ा तवज्जो देते हैं, वो है पति पत्नी का रिश्ता। सनातन धर्म में तो उसको फिर भी सात जन्मों तक का जोड़ दिया जाता है कि एक जन्म नहीं सात जन्म तक। तो पति पत्नी का रिश्ता उसको बहुत बड़ा लेवल पे माना जाता है कि अर्धांगिनी मतलब आधा अंग होता है वो, मतलब आधा शरीर आप आधा वो, एक गाड़ी के दो पहिए, ये वो पता नहीं क्या क्या बोल करके उस रिश्ते को भी बहुत प्रायोरिटी दी। तो मैंने ये पाया कि जो दोस्ती का रिश्ता है तो उसमें ऐसा नहीं कि वो बहुत ही प्योर है या सब कुछ खुलापन है। बहुत सारे दोस्त ऐसे होंगे जो आपके बहुत बेस्ट फ्रेंड आपको लग रहा है कि बहुत अच्छा दोस्त है, पर वो उसका आईक्यू लेवल लो है, आप उसको कुछ चीज़ें बता नहीं पाओगे, अगर आप बताओगे तो वो समझेगा नहीं। मान लो कोई दोस्त है आपका इमोशनल फूल है, बहुत जज्बाती है, बहुत ही ज़्यादा जज्बाती, उसका ईक्यू वीक है, वो किसी दिन जज्बात में आपकी मदद करने के नाम पे आपका बेड़ा गर्क कर देगा, आपका भला चाहने के नाम पे आपको बर्बाद कर देगा। चाहेगा तो आपका भला, पर इमोशनल होने की वजह से कोई भी उसका फ़ायदा उठा के आप तक पहुंच सकता है। तो बहुत सारी चीज़ें जो थोड़े से समझदार लोग होते हैं वो दोस्ती के रिश्ते में भी उनको वो दोस्ती नहीं मिल पाती। फिर मान लो जितने मर्जी अच्छे दोस्त हो, वो भीड़ के भीड़ तंत्र का हिस्सा है, भीड़ की तरह सोचते हो, फिर क्या करोगे? वो आपकी यूनिक आइडियोलॉजी को कैसे समझेंगे, आपके रैशनलिज्म को कैसे समझेंगे? तो दोस्ती का रिश्ता सबसे प्योर और सबसे मजबूत, सबसे नंबर वन होने के बावजूद भी उसमें भी बहुत टर्म्स एंड कंडीशंस है कि दोस्त भी तो उस लेवल का होना चाहिए। अब अगर उस अब मेरे दोस्त ही नहीं है कोई, अब जो अमजद के बारे में आप लोग जानते हो या और एक दो जो है, तो उनके साथ भी मैं सारी बातें नहीं कर सकता, वो नहीं समझेंगे ना, उनमें वो क्षमता नहीं है समझने की। वो कोशिश भी करेंगे तो कर नहीं समझ पाएंगे। उनको बड़ा अजीब लगेगा कि यार ये कैसे हो सकता है, ये कैसे बोल रहा है, ये क्यों कर रहा है। मैंने कई बार ट्राई किया, वो सीधा मेरी बात को खारिज कर देता, नहीं नहीं ऐसे नहीं, ऐसे नहीं, वैसे नहीं। उनके पास कोई रिसर्च टूल नहीं है, कोई एक्सपीरियंस नहीं है, बस उन्होंने बात खारिज कर देनी। क्यों? क्योंकि वो भीड़ के हिसाब से सोचते हैं। या फिर उनमें से कुछ ये मान चुके हैं कि हाँ भाई इसको ज़्यादा पता, हमें कम पता, तो चुपचाप एक जिंदा लाश की तरह मेरी बात सुनते रहते हैं। जो ज़्यादातर मेरे साथ होता है कि जो भी लोग मुझसे मिलने आते हैं, मैं नब्बे परसेंट मैं बोलता हूँ, टेन परसेंट वो बोलते हैं, क्योंकि उनके पास कोई कंटेंट नहीं होता और ज़बरदस्ती की बहस करते हैं। तो फिर वही होता है जो अमजद के अकाउंटेंट के साथ हुआ था कि भाई वो ज़बरदस्ती की धर्म के बारे में क्या राय है, इसके बारे में क्या राय है, काला धागा क्यों पहना है, चोटी क्यों रखी है, फिर क्या हुआ, बात खत्म हो गई। वो तो अमजद की लिहाज थी, कोई और होता तो शायद मैं और बदतमीजी से बात करता, क्योंकि मैं तो बदतमीज आदमी हूँ। तो दोस्ती का रिश्ता जिसको हम लोग बहुत वो मानते हैं, तो ये भी चेक करने की जरूरत है कि क्या दोस्त भी आपके लेवल का है, आपके लायक है, उसमें क्या खामियां हैं। अगर वो इमोशनल है और बहुत ज़्यादा इमोशनल है, तो आपका बहुत अच्छा दोस्त है, बहुत वफादार दोस्त है, बहुत जिगरी है, तो भी आप उससे अपनी बहुत सारी चीज़ें नहीं बता सकते, क्योंकि आपको मालूम है भावुक है, भावुकता के चक्कर में कहीं पे भी जाके मुंह फाड़ देगा, बक देगा कुछ भी। कुछ कुछ बहुत अच्छे दोस्त होते हैं पर उनके अंदर ईर्ष्या होती है। ये स्वाभाविक गुण है, ये स्वाभाविक गुण है, ये ऐसा नहीं, ये हम नेचुरल हमारे अंदर होता है, हम लेके पैदा होते हैं। हाँ, कम ज़्यादा होना चाहिए कि कितना किसमें कम है या ज़्यादा है, या कैसे कंट्रोल किया जाए, कहाँ होना चाहिए कहाँ नहीं होना चाहिए, ये चीज़ों का फ़र्क पड़ता है। इसको हम थोड़ा बहुत कंट्रोल कर सकते हैं, मैनेज कर सकते हैं। तो दोस्ती का रिश्ता भी सबसे बड़ा होने के बावजूद, सबसे नंबर वन होने के बावजूद भी उसमें वो समानताएं मिल पाना जो आप में हो, ये पॉसिबल नहीं है। हाँ, दो बेवकूफ़ अच्छे दोस्त बन सकते हैं, दो अक्लमंद अच्छे दोस्त बन सकते हैं, पर इनमें भी फिर अगर आप और डीपली जाओगे तो फिर एक अक्लमंद कम इमोशनल है, दूसरा अक्लमंद दोस्त उसका ज़्यादा इमोशनल है, फिर क्या करोगे? वो वहाँ पर इमोशंस की वजह से अपनी बेवकूफ़ी कर देगा। तो ये बहुत सारी कैटेगरीज है। अब आते हैं मेन रिश्ते पर, जिसके बारे में मैं ज़्यादा सोच रहा था कि लोग क्यों नहीं ज़िंदगी जी पाते मेरी तरह, या मैं मतलब उनको ये बात क्यों कहनी पड़ रही है कि यार हम आपसे बड़ा इम्प्रेस हैं या ये वो। तो दूसरा सबसे बड़ा रिश्ता होता है पति पत्नी का, और ये सबसे नकली और झूठा रिश्ता होता है। पति पत्नी का रिश्ता सबसे नकली और झूठा रिश्ता होता है। दोस्ती का मैं दोस्ती का भी नकली हो सकता है, होता भी है, पर उसमें एक गुंजाइश होती है कि आप उसमें कह सकते हो कि यार मैं नहीं तेरे से बात कर रहा, बाउंडेशन नहीं होती है ना। दोस्ती में बाउंडेशन नहीं है। अमजद के अलावा मेरे चार पांच और बेस्ट फ्रेंड थे, क्लासमेट थे, आज हम आठ दस साल से नहीं बात करते हैं, मतलब बीस साल से बात नहीं करते। कोशिश करी, वो नहीं समझ में आया, ठीक है, अमजद में कुछ अच्छाइयाँ हैं इसलिए साथ चल रहा है।
पर पति पत्नी का जो रिश्ता है वो सबसे ड्रामेबाजी वाला, सबसे नकली, सबसे झूठा, फेक रिश्ता है। ये जितने पति पत्नी जो अभी बहुत लोगों को बुरा लगेगा, बहुत इसके नीचे नेगेटिव कमेंट करेंगे, पर मुझे गाली देने से, मुझे क्रिटिसाइज करने से आप सच्चाई से मुंह नहीं फोड़-, फे-, फेर सकते। अभी साबित करूंगा कैसे नकली और झूठा रिश्ता है। पति पत्नी का रिश्ता क्या है कि एक लड़का लड़की को पसंद किया, प्यार मोहब्बत हुआ, ये हुआ वो हुआ, जी मैं तुझसे प्यार, एक तो हिंदुस्तान में या ज़्यादातर मैंने कहीं पर भी देखा है, प्यार जैसी तो कोई चीज़ होती नहीं है। सारे के सारे प्यार आके सेक्स पे ख़त्म हो जाते हैं। जितने भी प्यार होते हैं उनका एंड कंक्लूजन तो सेक्स ही होता है ना, सेक्स पे आके वो ख़त्म हो जाता है प्यार, या उसके बाद, या वो सेक्स के बाद और लगातार कई बार के सेक्स के बाद और लंबे ड्यूरेशन के बाद धीरे धीरे वो ख़त्म होना शुरू हो जाता है। फिर वो जस्टिफाई करते हैं जिम्मेदारियां और मैं बाप हूँ, मेरे को बच्चे की फीस भरनी है, ये करना है वो करना, प्यार तो ख़त्म हो जाता है क्योंकि प्यार था ही नहीं, प्यार का तो मीनिंग ही नहीं मालूम किसी को। तो वो प्यार इन India में ज़्यादातर या बाकी जगहों पे मैंने देखा है सारे प्यार सेक्स पे आके ख़त्म हो जाते हैं। ठीक है, पति पत्नी का रिश्ता इतना झूठा रिश्ता होता है कि उसमें, और एक बाउंडेशन का रिश्ता है। दोस्ती में तो आप बोल सकते हो कि यार यार थोड़ा झेला निकल खत्म का नहीं, यहाँ तो आदर्श आपको मरवा देंगे ना जी। अब सोचो कि कितने आदमी ऐसे होंगे जि कितने सैकड़ों कमेंट आते हैं कि हमें आपकी तरह फैसले लेने हैं, आपकी तरह जीवन जीना है, आपकी तरह अकेले निकलना है। आप यकीन मानोगे वो अपने घर में नहीं बोल सकते कि हमें अकेले घूमने जाना है, हिम्मत नहीं है। कोई मकसद चाहिए उनको, धार्मिक यात्रा पे जाना है, ऑफिस के काम पे जाना है, दोस्त की शादी है इसलिए जाना है, दोस्त का बाप मर गया इसलिए जाना है, तो बहाना चाहिए। वो ये नहीं कह सकता यार मैं ना कुछ दिन ना मैं अकेला रहना चाहता हूँ, तो इसलिए मैं सोच रहा हूँ कि मैं किसी दूसरे शहर या दूसरे देश जाके पंद्रह बीस दिन अकेला रह के आऊँ। और अगर जो जो ये बात अपने पत्नी को नहीं बोल पाते हैं, जो जो भी व्यक्ति अपनी पत्नी को ये बात नहीं बोल पाते कि मेरे पास कोई वजह नहीं है, बस मेरे को अकेले रहना है, कुछ दिन अच्छा लगना है, मैं आपको अपने आप को जानना है, मुझे रिलैक्स करना है अकेले, जो भी ये बात नहीं बोल पाएंगे उन, वो साबित हो जाता है कि उनका रिश्ता नकली है, झूठा है। काय का फिर रिश्ता रह गया पति पत्नी सात जन्म का, जब आप अपने मन में आया हुआ एक विचार ही नहीं शेयर कर सकते, क्योंकि आप जानते हो दूसरा नहीं समझेगा। और सेम चीज पत्नी के ऊपर भी लागू होती है। ये हाँ मैं बायस होकर बात नहीं करूंगा कि मैं सिर्फ आदमियों की बात कर रहा हूं, पत्नी भी नहीं कह सकती है। अभी आगे और नीचे आऊंगा मैं, पत्नी भी नहीं कह सकती कि यार मुझे, उसको भी मायके का बहाना, भाई की शादी का बहाना, माँ की बीमारी का बहाना, बाप की बीमारी का बहाना, ये सब बहाने बना करके जाना पड़ता है। वो कभी कह सकती कि यार यार मैं जा रही हूँ कहीं पे, मैं अपना बिना वजह के कहीं रहना चाहती हूँ अकेले। हिंदुस्तान के अंदर तो वैसे भी पॉसिबल नहीं है, हिंदुस्तान, बांग्लादेश, पाकिस्तान वगैरह में, क्योंकि मैं बहुत सारे पाकिस्तानियों से मिला हूँ, वहाँ तो पाकिस्तान में तो बिल्कुल भी गुंजाइश नहीं है।
नहीं कह सकती, उनको बहाने चाहिए। फिर छोटी छोटी चीज़ों में फिर हम कहते हैं वो आईक्यू लेवल नहीं बढ़ता है, औरतों में दिमाग नहीं होता। ये क्यों बोलते हैं? क्योंकि हमने दिमाग को अपग्रेड ही नहीं होने दिया उनके। तो ये कैसा रिश्ता है अब कि पति के मन में कोई बात आई, वो पत्नी को नहीं बोल पाता क्योंकि उसको मालूम है वो नहीं समझेगी। अगर मैंने बोल भी दिया तो क्रिटिसिज्म झेलना पड़ेगा, अगर उसने अलाउ कर दिया तो दुनिया आग लगाएगी, रिश्तेदार क्या बोलेंगे, माँ बाप क्या बोलेंगे, पड़ोसी क्या बोलेंगे। तो जैसे हीगल ने कहा था ना कि जरूरत से ज्यादा आदर्श मानवता की कब्र बन जाते हैं। आप ये आदर्श, असूल, समाज, रिश्ता, इसके लिए आज में अपनी कब्र बना रहे हो, अपने साथ रोज हिंसा कर रहे हो, रोज हिंसा कर रहे हो। आपका मन कर रहा है आप नहीं कर पा रहे हो, आपका मन कर रहा है आप कह भी नहीं पा रहे हो, कह रहे हो तो सामने वाला समझ नहीं पा रहा है और फिर भी आप उसको झेल रहे हो। तो नकली झूठा पाखंडी रिश्ता है। और यही पति पत्नी फिर के शादियों में जाएंगे, बड़ा अच्छा कपल बन के जाएंगे, बढ़िया कपड़ा पहन के जाएंगे, यो करके फोटो डालेंगे, ऐसे करके डालते हैं, कैसे, ऐसे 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 जैसे भी डालते हैं, मतलब ऐसे करके फोटो डालेंगे। वो, वो, वो करवा चौथ वाले दिन इनका पाखंड देखा करो पति पत्नियों का। वही तो आठ दस साल हो गए मैंने अपनी पत्नी को बोला, दो हजार पंद्रह में ही बोल दिया था शायद, पंद्रह में, कि करवा चौथ नहीं रखना है। तो दो हज़ार पंद्रह से उसने करवा चौथ रखना बंद कर दिया। शुरू में बड़ा घबराई, ये हुआ वो हुआ, मैंने कहा वो कोरोना की दो दो तीन तीन वेव झेल ली, कश्मीर से कन्याकुमारी साइकिल चला ली, काठमांडू से के तीन बड़े पहाड़ पार करके यहाँ तक पहुंच गया, जंगल तीन घने जंगल पार करके यहाँ तक पहुंच गया। अब और कितना करवा चौथ का, का वो तुम्हारे को साबित करूं कि क्या है। तो सब नकली रिश्ता है, सबसे बड़ा नकली रिश्ता है। ड्रामा देखना हो तो करवा चौथ वाले दिन देख लेना, कभी शादी ब्याह में देख लेना, कभी किसी रिश्तेदार के घर जाते हैं ना तो वो ऐसे, हाँ जी आप, आप चाहे आप, आपने नहीं खाया, वहां पे पत्नी भी आप आप करके बात करेगी, पति भी हो तुमने नहीं कहा, तुमने ये नहीं कहा। नकली रिश्ता है, झूठा रिश्ता है, मतलब कह ही नहीं पा रहे हैं। मतलब अगर किसी ने कह दिया कि मुझे अकेले रहना है, मैं वजह नहीं बताना चाहता, क्या होगा? अगर पत्नी ने पति को बोला, पति ने पत्नी को बोला, तो दोनों को एक दूसरे पे शक होगा। झूठा नकली फेक पाखंडी रिश्ता है, बोझ है जिसको ढो रहे हो आप लोग। और ज्यादा पुराना इतिहास नहीं है शादी का, पांच हजार साल पुराना इतिहास है, उसमें भी बीच में कई दौर आए जब बहू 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 बोलते ना, बहुसंख्य पति, मतलब क्या बोलते हैं, एक से ज्यादा पति रखने का रिवाज था। फिर उसके बाद में एक दौर चेंज हुआ जब एक से ज्यादा पत्नियां रखने का रिवाज आया। मतलब मैं ये कह रहा हूं कि अगर एक आदमी के मन में एक विचार आ रहा है, एक, एक आदमी भी छोड़ो, पति और पत्नी की बात करते हैं, जिसको मैं सबसे नकली झूठा रिश्ता मानता हूं, झेल रहे हैं एक दूसरे को। वैलेंटाइन डे के दिन, बर्थडे के दिन, शादी की सालगिरह के दिन, बर्थडे के वो और कौन सा वो होता है उसके दिन कुछ ना कुछ चॉकलेट दे दिया, गिफ्ट दे दिया, केक दे दिया, सोने की अंगूठी दे दी, चेन बनवा दी, ऐसे करके तो रिश्ते को मेंटेन कर रहे हैं, बोझ, बोझ को हल्का करने की कोशिश कर रहे हैं, एक दूसरे को ड्रामा कर रहे हैं। शनिवार के शनिवार वीकेंड पे कहीं बाहर चले जाएंगे खाना खाने, उसकी फोटो डाल देंगे, कैंडल लाइट डिनर। एक मोमबत्ती जलाने से रिश्ता असली हो जाएगा? एक मोमबत्ती जला के खाना खाने से आपका रिश्ता असली हो जाएगा? सब ड्रामा झूठे फेक एक दूसरे को झेल रहे हैं, दोनों को एक दूसरे के रिश्ते में से एक दूसरे से बदबू आ रही है, पर वो झेल रहे हैं।
मैं झेल नहीं रहा। जिस दिन झेलने वाली नौबत आएगी रिश्ता वाइंड अप। मैं झेल करके कोई रिश्ता नहीं झेल सकता, मतलब झेल नहीं सकता रिश्ते को, क्योंकि मैं जिंदा हूं ना, मैं अपने विचार रख सकता हूं। इसको आप गैर जिम्मेदार कैसे कह सकते हो? ये तो सोच की बात है। मैं तो जिम्मे अभी तो जिम्मेदारी वगैरह की तो बात ही नहीं कर रहा। वो तो खच्चर बनना, गुलाम बनना, तो वो तो आपकी अलग साइकोलॉजी है, वो सोच आपकी कंडीशनिंग हुई है, उसको जिम्मेदारी का नाम देकर जस्टिफाई मत करो। मैं बात सिर्फ रिश्ते की कर रहा हूं। तो रिश्ते में क्या है, मतलब दोनों के मन में एक विचार आया कि मेरे को अपनी जिंदगी में इस तरह की, अरे कितनी औरतें तो क्या पहनना चाहती हैं वो तो नहीं बता पाती अपने पति को। मेरे एक दोस्त है, उसने शादी करी, उसने एक लड़की से अरेंज मैरिज करी, वो लड़की ने डॉक्टर की पढ़ाई करी और उसके बाद में आज वो घर में चूल्हा चौका चला रही है। मैंने उसको बोला, कह रहा हाँ, शुरू में शादी के एक साल बाद मैंने एक बार जिक्र किया उससे, कह रहा हाँ हमारी बात चल रही है, मैं इसको क्लिनिक खोल के दूंगा ताकि अपनी प्रैक्टिस कर सके। आज मेरे ख्याल से उसकी शादी को पंद्रह साल हो गए होंगे, वो आज भी औरत वही घरेलू औरतों की तरह प्रॉपर साड़ी, मेकअप, चूड़ी, बिंदी, पाजेब, वो सब परंपराओं के संस्कारों के नाम पे। जब उसने डॉक्टरी की पढ़ाई करी होगी पांच साल, तो उसने क्या सोचा होगा कि मैं लाइफ में डॉक्टर बनूंगी। और कमाल की बात है कि उसको भी नहीं मालूम। अब वो कहती है जो मैं जिंदगी जी रही हूँ वही मेरा सपना है, वही मेरे लिए सच है, क्योंकि उसकी कंडीशनिंग ऐसी हो गई। अब उसको, अब वो अपना जीवन अब अपने अस्तित्व में नहीं ढूंढ रही है, अब वो पति के और बच्चे के अस्तित्व में ढूंढ रही है, क्योंकि शुरू में वो कह नहीं पाई। तो तभी तो मैं कह रहा हूँ कि नकली रिश्ता है, वो कह नहीं पाई और वो समझ नहीं पाया। और कई तो लोग, ईर्ष्या कितनी होती है, कई लोग तो इसलिए, अब मैंने अपनी वाइफ को जब गाड़ी सिखाई तो बहुत सारे लोगों ने अपनी वाइफ को गाड़ी सिखाना शुरू किया और बाद में उसको छोड़ दिया बीच में। क्यों छोड़ दिया? एक तीन चार लोग थे, बहुत सारे का मतलब तीन चार लोग, कुछ पड़ोस में थे और एक दो रिश्तेदारी में थे, उन्होंने ये कह दिया कि ये सीख नहीं सकती। मेरी वाइफ ने कहा था कि मैं एक दिन मैंने बहुत ज़्यादा डांट दिया उसको, गाड़ी बैक करने में दिक्कत आ रही थी या कुछ ऐसा, तो वो रोने लग गई, कह रही मैं नहीं सीख सकती, मैं नहीं सीख सकती। मैंने कहा तुझे सीखना ही पड़ेगा, क्योंकि जिंदगी भर नहीं तो तू अपने आप को हारा हुआ महसूस करेगी। तो बहुत सारे लोगों के साथ भी यही सिचुएशन आई, जो दो चार दस लोग थे, उन्होंने आगे बोला हमने तो सिखाई थी, उसने सीखी नहीं, उसके बस की नहीं है, उसके बस की नहीं है। क्योंकि उनको ये था कि अगर ये ईर्ष्या भी होती ना पति पत्नी के रिश्ते में, कि अगर हमारी पत्नी ज्यादा तारीफ हो गई इसकी तो हमारे हमारा टैलेंट कम हो जाएगा। और मैं किंग नहीं बनता, मैं किंग मेकर बनता हूँ। जब जब लोगों ने मेरी तारीफ, मेरी वाइफ की तारीफ करके, देखो वो गाड़ी चलाती है, देखो वो तुम्हारा बिजनेस संभालती है, देखो वो तुम्हारा वो सारा वो ऑनलाइन का काम या सोशल मीडिया का, जब भी दिल्ली में हम जो भी करते थे तो सब बहुत तारीफ करते थे, कहते थे अरे हम दोनों को भड़काते थे, जैसे हम किसी के घर गए, अरे वो तो तेरी किस्मत अच्छी, तुझे ऐसी पत्नी मिल गई, ये हो गया वो हो गया। जब मैंने ट्रैवलिंग स्टार्ट करी 2018 में, तब मेरी पत्नी को आकर के लोगों ने बोला कि भाभी जरा ध्यान रखना, ये बाहर जाके क्या करते हैं, अकेले जाने वाले लोग ऐसे होते हैं वैसे होते हैं। फिर कितने लोगों ने ये बोला कि यार अकेले घूमता है, पत्नी फैमिली को भी लेके जाना चाहिए। आज भी समाज आग लगाने की पूरी कोशिश करता रहता है।
मैंने कई बार बोला कि समाज मेरे ऊपर हमले करता रहता है अपने अपने तरीके से। तो सबसे नकली झूठा पाखंडी रिश्ता है कि दोनों एक दूसरे से, जिसको सबसे मजबूती और सात जन्म और भगवान का आशीर्वाद and marriage is made in heaven, complete sentence ये है कि ब्रोक इन अर्थ। तो marriages are made in heaven and broken in earth. जोड़ियां बनती हैं आसमानों में, क्या ड्रामेबाजियां, झूठा रिश्ता, ये अपने मन की बात नहीं बोल पाते। अच्छा, अब इसमें अब निचले स्तर पे और आता हूँ। अट्रैक्शन, एक अपोजिट सेक्स का अट्रैक्शन, एक मेल का फीमेल के प्रति या फीमेल का मेल के प्रति अट्रैक्शन, ये समझ नहीं पाओगे आप लोग, ये झेलना बहुत मुश्किल है, पर ये सच्चाई है। कम से कम मुझे गाली दोगे पर अंदर सोचोगे जरूर, एक ना एक दिन तो जरूर सोचोगे। क्या आप लोग ये मानते हो कि जीवन में आकर्षण, अपोजिट सेक्स के आकर्षण की बात कर रहा हूं, नर का मादा की तरफ, मादा का नर की तरफ, क्या एक ही बार होगा? क्या एक ही बार होगा? अगर मान लेते एक बार हो गया और नर का मादा के प्रति, मादा का नर के प्रति, मतलब लड़का लड़की, लड़की लड़का के आकर्षित हुए, बातचीत हुई, प्यार मोहब्बत हुई, शादी हो गई, या अरेंज मैरिज में हुई, बाद में आकर्षण हुआ क्योंकि बांध दिया गया बाउंडेशन के चक्कर में, तो अपोजिट सेक्स का अट्रैक्शन तो होता ही है। अपोजिट, अपोजिट सेक्स का अट्रैक्शन को समझने के लिए आप ऐसा समझो कि एक ट्रेन के अंदर आप एक ट्रेन में सफर कर रहे हो, आपका वो जो बर्थ है, जो टोटल आठ होते हैं ना, तीन इधर तीन इधर और एक दो, दो विंडो की तरफ होते हैं, तो टोटल आठ लोग होते हैं। और मान लेते हैं आठों के आठों जेंट्स हैं, तो कोई कैसे भी बैठा है, किसी के बाल कैसे भी बिखरे हैं, कोई कहीं भी खुजली कर रहा है, कोई कुछ भी कर रहा है, कोई फर्क नहीं पड़ता। उनमें एक जवान औरत को लाके बिठा दो, या औरत को ही बिठा दो, लड़की को ही बिठा दो आप, वो सारे के सारे सोफिस्टिकेटेड हो जाएंगे, बिल्कुल ढंग से बैठेंगे, तमीज से बैठेंगे, खुजली नहीं करेंगे, नाक में उंगली नहीं डालेंगे, मतलब तमीज से बैठेंगे। क्या फर्क पड़ गया? इसको बोलते हैं अपोजिट सेक्स का अट्रैक्शन। अट्रैक्शन या उसका होने का असर। आप देख लो लड़के जो हैं, आप, आप क्या मान लो आपका ऑफिस है, ऑफिस में अगर सारे के सारे मेल है, कोई छुट्टी कर रहा है, एक खूबसूरत लड़की को वहां पे नौकरी दे दो, देख लो कोई छुट्टी नहीं करेगा। मैंने मेरी को एजुकेशन स्कूल में बहुत कम पढ़ाई हुई है, इसलिए मेरे को फीमेल्स के साथ थोड़ा सा मेरे अंदर एक वो रहता है, गैप मेंटेन करता हूँ मैं, नज़र मतलब बचा के चलता हूँ, क्योंकि बचपन से मैं लड़कियों और इन सब से चीज़ों से दूर रहा हूँ हमेशा। बहुत लास्ट में मैं आखिरी के एक दो साल में को एजुकेशन स्कूल में पढ़ा था, तो उसमें ये उसमें ये बदलाव मैंने तब महसूस किया था। वैसे तो कभी भी मन करता था छुट्टी करेंगे, हमारा वो स्कूल था उसमें हाँ जब छुट्टी करनी छुट्टी करनी, पर जब मैंने एट्थ या नाइन्थ में, जब मैं नाइन्थ के आगे पढ़ा नहीं, नाइन्थ के बाद मैंने टेंथ में सिर्फ दो महीने पढ़ाई की है, तो जैसे ही मैं उसमें को एजुकेशन स्कूल में आया तो एट्थ नाइन्थ के अंदर आपके अंदर अट्रैक्शन शुरू हो जाता है, काम वासना की शुरुआत होती है शरीर के अंदर तेरह चौदह साल की उम्र से। तो फिर तो चाहे होमवर्क किया नहीं किया, मास्टर कितना मारेगा, मा-, टीचर कितना डंडों से पिटाई करेंगे, कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि वहाँ जाना है, क्योंकि लड़कियाँ हैं साथ में पढ़ती हैं। हालांकि मेरी क्लास में नहीं थी, पर को एजुकेशन स्कूल था, हम मतलब लड़कियां और लड़कों का एक ही स्कूल था, क्लासेस अलग अलग थी। केवल एक क्लास ऐसी होती थी, एक सेक्शन ऐसा होता था डी सेक्शन, जिसमें लड़के लड़की साथ में पढ़ सकते हैं, क्लास में बैठते थे, क्योंकि वो था, उसके लिए कंडीशन ये रखी थी स्कूल के प्रिंसिपल ने कि जो होशियार बच्चे होंगे उनके लिए एक अलग सेक्शन होगा। तो उसमें जो होशियार बच्चे जिनके ज़्यादा नंबर आते थे तो वो डी सेक्शन में जाते थे। तो हमारे स्कूल टाइम में एक गोल, एक ड्रीम प्रोजेक्ट होता था कि यार नंबर ज़्यादा लाने तो डी में जाएंगे, क्योंकि डी में लड़के लड़कियां साथ में पढ़ते हैं। सी सेक्शन जो था वो सबसे नलायकों का था। ए सिर्फ लड़कियों का था, बी सिर्फ लड़कों का था। ए सिर्फ लड़कियों का था, बी सिर्फ लड़कों का था। मैं, अमजद, हम लोग बी में थे। और सी जो बिल्कुल ही बिल्कुल ही जो मतलब पढ़ाई में कमजोर है, शरारती हैं, उस टाइप के थे। मतलब सी वाला बताने में झिझकता था कि मैं सी सेक्शन में हूँ। और डी तो फिर गोल्डन था ही था, एक तो होशियार, ऊपर से आप को एजुकेशन के ले रहे हो। तो बात आ रही है कि अपोजिट सेक्स के अट्रैक्शन की। तो क्या आप लोग ये मानते हो कि ये, ये जीवन में एक ही बार होगा? तो अगर मान लो किसी की लव मैरिज हुई है या अरेंज मैरिज भी हुई है, तो उस शादी से पहले उस किसी को अट्रैक्शन हुआ हो, मान लेते वो पहला था, या बाद में अगर हुआ अरेंज मैरिज के बाद वो पहला था, तो उसके बाद उसके ताउम्र जीवन में कभी उसको कोई मेल को कोई लड़की पसंद नहीं आएगी और लड़की को जो पत्नी है उसको कभी कोई आदमी पसंद नहीं आएगा। कभी तो ऐसा होगा कि आप दुनिया में घूम रहे हो, आप, आप नॉर्मल हो, आपके अंदर सेक्सुअल डिजायर है, काम वासना है, आपके अंदर हार्मोन्स काम कर रहे हैं, आपका डोपामिन रिलीज हो रहा है। अपोजिट, अपोजिट सेक्स की तरफ अट्रैक्ट होना नॉर्मल बात है, ना अट्रैक्ट होना एक डिजीज है, एक बीमारी है, एक दोष है, या फिर वो अलग, वो जैसे हम कहते हैं कि एल जी बी टी कम्युनिटी में आ जाओगे आप, या तो कोई बीमारी होगी नॉर्मल हो, या फिर आप एल जी बी टी कम्युनिटी के अंदर का कोई हिस्सा हो। तो मैं ये सोचता हूँ कि यार ये कितना झूठा पाखंडी रिश्ता है कि मतलब आपको अगर आ, ऐसा तो हो नहीं सकता, अगर कोई कहेगा जी नहीं जी नहीं मुझे तो मेरी पत्नी के अलावा कुछ भी नहीं दिख रहा, तो उसके दो कारण हो सकते हैं, या तो वो झूठा है या वो साइको है। जैसे लैला मजनू थे, ये मजनू हो गया, वो फराह हो गया, रोमियो हो गया, ये सब साइको थे, इसलिए इन लोगों को मारना पड़ा, साइको हो गए थे।
भूल चुके थे सब कुछ। हम इनको प्यार का वो समझते हैं, एक्चुअली में साइको थे। ऐसे मैंने रियल स्टोरी अपनी आंखों से देखी हुई है कि साइको लोगों को क्यों मारना पड़ता है। बात इज्जत विज्जत की, ऑनर किलिंग की नहीं है, साइको हो गए ना, मतलब हदें पार कर दी इन्होंने बिल्कुल ही। इनको जीवन में कुछ और नहीं दिख रहा है। कैसी कैसी कहानियां हैं कि वो कच्ची मिट्टी का मटका लेके चली गई, डूब गई, वो जी वो एक दिन वो नदी पार करके आती थी, उसको मछली पकड़ के खिलाता था पका करके, उसने एक दिन अपनी मछली नहीं मिली तो अपने पैर का मांस काट के उसको पका के खिलाया। अरे वो कोई वो है जो आदमखोर है, वो आदमी का मांस खाएगी? ऐसी पता नहीं सच्ची झूठी कहानियां कितनी है, सस्सी पुन्नू, हीर रांझा, सोनी महिवाल, पता नहीं कितनी कहानियां इनकी चलती हैं, रोमियो जूलियट ये सब, मिर्जा साहबा, तीर तोड़ते मिर्जा ने मिर्जा दे। तो आप इस बात को ध्यान से समझो कि अगर आपके, आपको किसी शादी के बाद या बिना शादी के भी, मतलब लोग जो लिविंग में रह रहे हैं, बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड है, तो कैसे पॉसिबल है कि आपको कोई एक खूबसूरत लड़की आपको कभी पसंद ना आए? ऐसा नहीं कि सारी पसंद आएंगी, पर कभी कोई तो पसंद आएगी। या लड़की को कोई लड़का तो अच्छा लगे, यार ये भी लड़का अच्छा है। अगर ज-, ऐसा तो पक्का है कि होता ही होता है, ये क्लियर है कि दो ही कंडीशन में नहीं होगा जो अभी मैंने बोला। तो क्या ये बात एक दूसरे से वो बोल सकते हैं? नहीं बोल सकते। तो क्या करते हैं, वो छुपाते हैं, दबाते हैं। अब ये छुपाते हैं, दबाने की जरूरत पड़ना ही तो मैं कह रहा हूं कि रिश्ता नकली है, अपने मन की बात ही नहीं बोल पा रहे। और छुपाने और दबाने की वजह से वो इच्छा, वो ख्वाहिश, वो चाहत या वो जो भी विचार आया जिसको उसको एक्सप्रेस शेयर करना चाहिए था। अगर कोई रिश्ते में कोई पाबंदी नहीं है, कोई झिझक नहीं है, तो उसको शेयर करना चाहिए था, दोनों को ही, पति को भी पत्नी को भी। पर वो नहीं करते, तो उसको वो गिल्ट के साथ दबाते हैं, समाज क्या बोलेगा, ये क्या सोचेगी, मैं तो करेक्टरलेस हूँ, मैं तो गद्दार हूँ, मैं तो ये हूँ, मैं तो चीटर हूँ, ऐसे करके वो उसको कंप्रेस करते हैं। फिर वो चेतन से अवचेतन में तो जाता ही जाता है, पर अ-, अवचेतन में भी उसको गिल्ट की वजह से दबाते हैं, कंप्रेस करते हैं, और वो अचेतन में चले जाता है, अनकॉन्शियस में चले जाता है, और जिंदगी भर वो आ-, आपके साथ वैचारिक हिंसा करता रहता है। मैं गांधीवादी नहीं हूँ, मैं गांधी जी की बहुत सारी चीज़ों से ज़्यादा सहमत नहीं हूँ, और मैं, मैं ज़्यादा जान, जानता भी नहीं हूँ गांधी जी के बारे में, पॉलिटिकल लेवल पर अंग्रेजों के साथ जो हुआ या पॉलिटिकल लेवल पर ना मेरे को जानने की इच्छा है। पर मैं उस आदमी को एक चीज़ के लिए बहुत बहादुर मानता हूँ। मतलब अगर मुझसे कोई पूछा जाए कि यार कोई ऐसा व्यक्ति जो बहुत, आप जिसको ताक, बहुत दिलेर मानते हो, डेयरिंगबाज मानते हो, तो वो मैं महात्मा गांधी को बोलूँगा कि मतलब गांधी जी से ज़्यादा मैंने बहादुर आदमी नहीं देखा।
कि सत्तर साल प्लस एज की एज में आप ये डिक्लेयर कर रहे हो कि मेरे को स्वप्न दोष हो रहा है, मैं ब्रह्मचार्य का पालन करना चाह रहा हूं पर मैं ब्रह्मचार्य का पालन नहीं कर पाया। आप अपनी बहुत अपने से बहुत छोटी, मतलब एक तरह से ग्रैंडसन बोलते हैं ना वो, उस लड़की के साथ, दो लड़कियों के बीच में आप बिना कपड़ों के सो रहे हो ये देखने के लिए कि मेरे अंदर ब्रह्मचार्य बचा है कि नहीं बचा है। इससे शुद्ध रिश्ता रिश्ता क्या होगा? और वो लड़कियों को की, की पवित्रता को देखो कि उन्होंने इस चीज के लिए Agree किया। अब भीड़ एक लो आईक्यू लेवल, परंपराओं का बोझ ढोने वाले और ये सब लोग कहाँ इन चीजों को समझ पाएंगे। पर उस आदमी ने एक्सपेरिमेंट किया तो बहुत सारे कांग्रेस के जो उनके नेता थे जिनके साथ उन्होंने बात शेयर करी, तो उन्होंने बहुत हाथ जोड़ा, भाई इसको कर रहे हो पहले बात तो मत करो, अगर कर रहे हो तो पब्लिक में डिक्लेयर मत करो। सोचो एक ऐसा आदमी जिसको दुनिया जानती है, मानती है, महान मानती है, वो आदमी इस तरह की चीजें करके लोगों को बता रहा है, ये है बहादुरी। वो सही है गलत है वो आप अपने नजरिए से देखो, जिसकी जैसी सोच है वो वैसा सोचेगा, गलत भी बोल सकते हैं सही भी बोल सकते हैं, पर इस बात की तो हर कोई तारीफ करेगा कि बताने का दम था बंदे में। तो कितने ऐसे लोग हैं जो शादी के बाद या इसलिए मैं बोल कि उनको कोई पसंद आई रिश्तेदारी में या कोई, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि पसंद आई तो जाके भूखे भेड़ियों की तरह टूट पड़ो या आप उस चीज को आगे इंप्लीमेंट करो, मैं ये बात ही नहीं कर रहा हूँ, मैं उस, मैं अगले स्टेप की तो बात ही नहीं कर रहा हूँ। मैं बात ये कह रहा हूँ कि कोई विचार उत्पन्न आया, विचार आया, आना है, किसी भी चीज को हम देखते हैं, ऑब्जर्व करते हैं, कोई कार देखता है तो हम कहते हैं ना कार बहुत खूबसूरत है, ताजमहल को देख करके लोग बोलते हैं ताजमहल बड़ा सुंदर है, है ना। कोई किसी का मकान बहुत अच्छा बना होता है तो हम कहते हैं क्या खूबसूरत मकान है यार। अपनी पत्नी को बोलते हैं ना कि देख वो कार कितनी अच्छी है, एक दिन मैं खरीदूंगा, देख वो घर कितना अच्छा है यार, एक दिन ऐसा घर बनाना है। पर कभी हम ये बोल पाते हैं कि यार वो लड़की तो कितनी खूबसूरत है यार, ऐसी लड़की होनी चाहिए थी जीवन में? बोल सकते हो? विचार तो, विचार कार के लिए भी आया, विचार इमारत के लिए भी आया, विचार एक फीमेल के लिए भी आया। आपने बाकी विचार तो शेयर कर दिए, फीमेल का विचार शेयर नहीं किया, पर विचार तो है। विचार थोड़ी आपके शेयर ना करने से विचार थोड़ी खत्म हो गया। मैं आ, कभी अगले वीडियो में बताऊंगा कि किस कैटेगरी में मैं चरित्रहीनता को मानता हूँ या किस कैटेगरी को ही मैं बोलता हूँ कि ये कैरेक्टर लेस के अंदर आता है, ये कैरेक्टर लेस के अंदर नहीं आता। तो मैं ऐसे ही बैठा हुआ सोच रहा था, मैं बहुत सारे लोग बोलते हैं यार आपकी तरह जिंदगी जीनी हम जी नहीं पा रहे, तो मैं कहा कारण क्या है? पैसा है इनके पास, ताकत है, मतलब फैसला ले रहे हैं, ले सकते हैं, कौन सी चीज इनको रोक रही है फैसला लेने से? सब कुछ सक्षम है। अरे जरूरी थोड़ी कि हर एक को दुबई में आके बैठना है मेरी तरह या सिंगापुर जाना है, कोई भी अपने शहर में, किसी भी हिंदुस्तान अपने आप कई देशों के बराबर है, बहुत सारे वहां पर हिल स्टेशन वगैरह हैं, तो कुछ भी आप कर सकते हो, पर आप ऐसा नहीं करते हो। आपके अंदर ये हिम्मत नहीं है, ना कहना नहीं आता, आप ये नहीं कह सकते कि यार मैं तेरे साथ वहां नहीं जा रहा, या मुझे शादी में नहीं जाना है, या मुझे तेरे भाई की शादी में नहीं जाना, नहीं बोल सकते। मन में आया नहीं बोलना, मतलब नहीं जाना है, पर बोल नहीं सकते। फिर जिम्मेदारी, परंपरा, लिहाज, समाज के नाम पर अपनी कब्र बना के बैठे हुए अपने अंदर, और कुछ नहीं है। इसीलिए मेरे से जब मैं साइकिलिंग के दौरान एक कन्याकुमारी के आसपास था तो एक रिपोर्टर ने पूछा कि आप India के बारे में क्या सोचते हो, लोगों के बारे में क्या सोचते हो? मैंने कहा सब they are they all are dead people, ये सब मरे हुए लोग हैं, इनमें से कुछ ही लोग जिंदा है, बाकी सब मरे हुए लोग हैं। ये सिर्फ अपनी जिंदगी को एक जिंदा लाश की तरह जी रहे हैं और कुछ नहीं है, खत्म है, बर्बाद है। पैसा है, बंगला है, घोड़ा गाड़ी सब कुछ है इनके पास, बस हिम्मत नहीं है, रिश्तों के बोझ ढो ढो रहे हैं, आदर्शों के बोझ ढो रहे हैं। इसलिए मैंने ये पाया कि जो दो सबसे बड़े रिश्ते होते हैं, दोस्ती और पति पत्नी, दोनों ही नकली फेक है। अगर आज मैं अपनी कोई बात, अपना कोई विचार अमजद के साथ नहीं शेयर कर सकता तो काहे की दोस्ती? आज अगर मैं कोई बात अपनी पत्नी से, कोई विचार आया, मैं अपनी पत्नी से नहीं शेयर कर सकता तो काहे की पति पत्नी का रिश्ता? फिर तो ढो रहे हैं एक दूसरे को, ढो रहे हैं। आप ये मान लोगे कोई आदमी ऐसा होगा कि शादी के बाद उसको कभी कोई लड़की पसंद नहीं आई होगी, कभी उसके मन में ऐसा विचार नहीं आया होगा कि यार काश ये लड़की मेरे पास होती, या मैं इसके साथ रात गुजारता, या मैं इसके साथ दोस्ती करता, या मैं इसके साथ घूमता, कभी नहीं आया होगा विचार। क्या ये विचार शेयर करने की हिम्मत है? नहीं किया होगा। यही तो कह रहे हैं कि जब विचार ही नहीं शेयर कर सकते तो काहे का दोस्ती, फिर तो पाखंडगिरी है। फिर तो पुराने जमाने के वो लोग ज्यादा बढ़िया थे जो पत्नी को सिर्फ इसलिए एक ऑब्जेक्ट बना करके चल रहे थे कि भी वंश वृद्धि करनी है, क्योंकि वो अटैचमेंट ही नहीं। आज भी आप चले जाओ गाँव में, मैं, मैं, मैं मथुरा के पास अपने दोस्त के गांव में गया और उनके भी फैमिली के साथ मैं साल दो साल रहा हूँ, मतलब संपर्क में भी, उनके बीच में भी रहा हूँ। वहां पर क्या होता है, पत्नी जमीन पे बैठती है, अगर पति पलंग पे बैठा है, कुर्सी पे बैठा है, तो पत्नी जमीन पर बैठेगी, घूंघट कर किया होगा अपने। अगर पति के अलावा कोई भी कमरे में है तो घूंघट करके रखेंगे, अगर रिश्ते में छोटा है, एज में छोटा है तो चल जाएगा, पर अदरवाइज घूंघट करके अपने पत्नी के अपने पति के सामने भी वो घूंघट ऊपर करके नहीं बैठ सकती अगर कोई और बैठा है, और जमीन पर बैठेंगी। आज भी कुछ जगह पर थोड़े बहुत बदलाव होंगे, वो क्रिटिसाइज कर सकते हैं, पर आप जाके उनके बीच में रह के देखो। आज भी मैं मेरे दोस्त के पैर छूते हैं उसके सास ससुर, और घर आते थे तो उनके लिए चाय मैं बाहर से लाता था कि ये लड़की के घर की चाय खान पानी भी नहीं पियेंगे तो चाय हम बाजार से लाते थे, और उसके पैसे भी वही देते थे, मतलब ऐसा नहीं कि पैसे हमें देने देते थे। एक तो घर का बना नहीं चाय पियेंगे पानी पियेंगे, दूसरा बाहर से हम चाय लाने जाते थे, ठीक है बाहर से ले आते, बाहर की तो पी लोगे, हाँ तो पैसे हम देंगे, फिर हमारे साथ चाय पीते थे। और वो आते थे, मैं हंसता था, मेरे दोस्त के पैर छूते थे वो सास ससुर। मैंने कहा तुझे अजीब नहीं लगता कि भी इतने बुजुर्ग लोग तेरे पैर छू रहे हैं? कह रहा नहीं यार ये तो चलता है रिश्तेदार, और वो भी ऐसा अकड़ के तन के खड़ा रहता, दमाद हूं मैं। सब झूठा नकली पाखंडी रिश्ता। चलो मैं खैर उसमें नहीं जाना चाह रहा परंपराओं के नाम पे, मैं बात कर रहा हूं कि आप जब विचार नहीं शेयर कर सकते तो काहे की दोस्ती, काहे के पति पत्नी।
अभी तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिन पर मैंने अगर बोलना शुरू कर दिया तो लोग तो जूते लेकर के भागेंगे मेरे पीछे, जूते मारना शुरू कर देंगे। और मैं बोलूँगा जरूर, पर अभी मेरा जूते खाने का मूड नहीं है, पर जिस दिन मूड, मूड किया उस दिन जरूर बोलूँगा। चलो ये बेकार की बकबक सुबह सुबह मैं अब कॉफ़ी बना के पीऊँगा, साथ, साथ नाश्ता आने वाला होगा मेरा, और काफ़ी लंबा वीडियो बन गया ऐसी बेकार। चाय अगर होती हाथ में तो चाय पे चर्चा कह सकते थे, पर चर्चा किसके साथ कर रहा हूँ यहाँ पे, तो मैं आप लोगों के साथ चर्चा नहीं कर रहा हूँ ना, सिर्फ अपनी बात रख रहा हूँ। चलो okay, good bye, thank you.